Pakistan के खिलाफ मुकाबले से पहले Ashwin ने टीम इंडिया को दी चेतावनी, बताया क्यों रहे सचेत। भारतीय टीम ने शीर्ष स्पिनर Ravichandran Ashwin की नहीं मानी बात तो भुगतना पड़ सकता है बड़ा खामियाजा। बाबर आजम की बल्लेबाजी को देखते हुए Ashwin ने भारतीय गेंदबाजों को दे दी है सलाह, उन्हें मानना ही होगा। भारत के शीर्ष स्पिनर Ravichandran Ashwin का मानना है कि Asia cup में Pakistan को हराना चुनौतीपूर्ण होगा, क्योंकि बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान जैसे खिलाड़ी उसे और खतरनाक बनाते हैं। भारत और Pakistan दोनों को खिताब के प्रबल दावेदार बताते हुए Ashwin ने अपने यूट्यूब चैनल पर कहा, बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान अगर लगातार अच्छी पारियां खेलते रहे तो Asia cup और विश्व कप में Pakistan बेहद खतरनाक टीम होगी। Pakistan का सामना पहले मैच में नेपाल से हुआ, जबकि दो सितंबर को उसकी टक्कर भारत से हो रही है। Pakistan के खिलाफ भारत ने पिछले तीनों वनडे जीते। Ashwin का मानना है कि पाकिस्तानी टीम की गहराई उसे Asia cup और विश्व कप में प्रबल दावेदार बनाती है। उन्होंने कहा कि Pakistan के पास असाधारण प्रतिभाशाली खिलाड़ी हैं। टेप बॉल क्रिकेट की वजह से उनके पास हमेशा बेहतरीन तेज गेंदबाज रहते हैं। उनकी बल्लेबाजी भी नब्बे और 2000 के दशक में अच्छी रही, लेकिन विभिन्न टी ट्वेंटी लीग में खेलने से पिछले पांच छह सालों में उनकी बल्लेबाजी फिर बेहतर हुई। Pakistan सुपर लीग के अलावा वो बिग बैश लीग में भी खेल रहे हैं। Ashwin ने कहा कि टीम को रणनीतिक फायदे के तौर पर एक गेंदबाज को क्रीज से बाहर निकलने वाले बल्लेबाज के आउट करने पर विचार करना चाहिए। उन्होंने कहा, इनमें से कुछ नैतिक रूप से ऊंचे बनते हुए इस मामले में कहेंगे, हम इस तरह का क्रिकेट नहीं खेलना चाहते, लेकिन स्मार्ट टीम इस तरह के बयानों का अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करती है। ये रणनीतिक फायदा है। उन्होंने कहा, मैंने आईपीएल में जब ऐसा किया था तो उसे पांच साल हो गए। आज भी जब कुछ कह रहे हैं कि किसी को भी ऐसा नहीं करना चाहिए, मैं इसे अच्छी तरह से समझ सकता हूं कि वो ऐसा क्यों नहीं करना चाहते हैं, लेकिन मुझे हैरानी होती है कि आप अभी भी उसी विचारधारा पर अटके हुए हैं। Ashwin ने कहा, मैंने हाल में इसके बारे में ट्वीट किया था। अभी तक मैंने और दीप्ति शर्मा ने भारत के लिए ऐसा किया और यही वजह है कि उसी हिस्से के लोग इसे स्वीकार कर रहे हैं। क्या हमने इंग्लैंड या ऑस्ट्रेलिया को अभी तक भारत के खिलाफ ऐसा करते हुए देखा है? भारत के एक पत्रकार ने इस पर ट्वीट किया था और उनकी बात सही भी है। अगर विराट कोहली या रोहित शर्मा विश्व कप के मैच के दौरान किसी महत्वपूर्ण चरण पर इस तरह से आउट हो जाएं तो क्या हम फिर से इसे स्वीकार करेंगे? Ashwin ने कहा, जब ऐसा होगा केवल तभी हम जान पाएंगे कि हमने इसे स्वीकार कर लिया है या नहीं, लेकिन हमें इसे स्वीकार करना चाहिए, भले ही ये हमारे साथ हो जाए, क्योंकि गलती बल्लेबाज की है और बल्लेबाज कौन है ये सवाल नहीं होना चाहिए। Pakistan ने Asia cup 2023 में जीत के साथ शुरुआत। बाबर आजम की कप्तानी वाली टीम ने नेपाल को 238 रनों के बड़े अंतर से हरा दिया। ये रनों के मामले में Pakistan की वनडे में तीसरी सबसे बड़ी जीत है। कप्तान बाबर और इफ्तिखार अहमद की शतकीय पारियों और दोनों के बीच पांचवें विकेट के लिए 131 गेंद में 214 रन की साझेदारी के दम पर Pakistan ने छह विकेट पर 342 रन का विशाल स्कोर खड़ा किया। बाबर आजम ने 131 गेंद की पारी में चौदह चौके और चार छक्कों की मदद से एक सौ इक्यावन रन बनाए, जबकि इफ्तिखार ने इकहत्तर गेंदों की नाबाद पारी में ग्यारह चौके और चार छक्कों की मदद से 109 रन बनाए। दोनों देशों के बीच ये पहला वनडे मैच है और Pakistan के बल्लेबाजों ने नेपाल के गेंदबाजों की अनुभवहीनता का पूरा फायदा उठाया। नेपाल की पारी सिर्फ 104 रनों पर सिमट गई। बाबर की बल्लेबाजी को देखते हुए Ashwin ने भारतीय गेंदबाजों को सचेत किया।